दोस्तों आईपीएल के ऊपर आज के दिन कुल 10 बड़ी अपडेट निकल करके सामने आ रही है, जहां पे पहली अपडेट है कुछ और प्लेयर्स के Replacement को लेकर। इसके बाद आईपीएल का स्टार्टिंग डेट और शेड्यूल, चेन्नई सुपर किंग्स का प्रैक्टिस कैंप, आरसीबी और भी कई सारी बड़ी अपडेट आईपीएल के ऊपर निकलकर सामने आ रही है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको इन सभी खबरों के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन देंगे। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप आईपीएल का शेड्यूल और आईपीएल से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वन बाय वन आईपीएल से रिलेटेड सभी न्यूज दे देते हैं। तो इस लिस्ट की पहली बड़ी अपडेट है पंजाब किंग्स की टीम की तरफ से। तो पंजाब किंग्स के ऑलराउंडर सिकंदर रजा ने आईपीएल और पीएसएल के कंपैरिजन के ऊपर काफी बड़ा स्टेटमेंट दिया और सिकंदर रजा ने बताया कि आईपीएल कई मायनों में पीएसएल के मुकाबले बहुत ही बड़ा लीग है। यानी कि सिकंदर रजा के अकॉर्डिंग आईपीएल और पीएसएल का कंपैरिजन गलत है, क्योंकि आईपीएल के सामने पीएसएल कहीं पे भी नहीं ठहरता है। तो आपके हिसाब से आईपीएल और पीएसएल में आईपीएल कितना बेस्ट है कमेंट में बताएं। इसके बाद इस लिस्ट की दूसरी बड़ी अपडेट है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम की तरफ से। तो चेन्नई सुपर किंग्स के कैप्टन महेंद्र सिंह धोनी ने आईपीएल के लिए अपना प्रैक्टिस स्टार्ट कर दिया और चेन्नई की टीम अपना प्रैक्टिस कैंप मार्च के पहले वीक में लगाएगी, यानी कि चेपॉक के स्टेडियम में मार्च के फर्स्ट वीक में सीएसके का प्रैक्टिस कैंप स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद इस लिस्ट की तीसरी बड़ी अपडेट है मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से। तो इंडिया के पूर्व दिग्गज बल्लेबाज सुनील गावस्कर ने रोहित शर्मा को मुंबई इंडियंस के कप्तानी से हटाए जाने के ऊपर बड़ा बयान दिया और सुनील गावस्कर जी ने बताया कि रोहित शर्मा को हटाना मुंबई इंडियंस के लिए काफी सही डिसीजन था, क्योंकि मुंबई इंडियंस की टीम फ्यूचर को देख करके हार्दिक पांड्या को कप्तान बना रही है और मुंबई इंडियंस की टीम रोहित शर्मा अब 36 साल के हो चुके हैं, तो इस वजह से उनको कप्तानी से हटाना सही है। और अगर रोहित शर्मा मुंबई इंडियंस की कप्तानी नहीं करेंगे तब वो पूरी तरीके से फ्री होकर के मुंबई इंडियंस की टीम के लिए अच्छा बैटिंग कर पाएंगे। तो आपको क्या लगता है सुनील गावस्कर ने रोहित शर्मा के ऊपर जो बयान दिया वो सही है या फिर गलत, कमेंट में बताएं। इसके बाद इस लिस्ट की चौथी बड़ी अपडेट है पंजाब किंग्स की टीम की तरफ से। तो पंजाब किंग्स की टीम 21 फरवरी से लेकर के 28 फरवरी के बीच मुल्लनपुर क्रिकेट स्टेडियम मोहाली में अपना प्रैक्टिस कैंप लगाएगी। यानी कि 21 फरवरी से 28 फरवरी तक पंजाब किंग्स की टीम IPL 2024 के लिए अपना पहला प्रैक्टिस कैंप स्टार्ट करेगी। इसके बाद इस लिस्ट की पांचवी बड़ी अपडेट है स्पॉन्सर को लेकर के। तो यहाँ पे चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने अपना ऑफिशियल स्पॉन्सर का अनाउंसमेंट कर दिया, जहां पे एतिहाद एयरवेज चेन्नई सुपर किंग्स का नया ऑफिशियल स्पॉन्सर बन चुका है, जो कि तीन साल के लिए बन चुका है। और अब चेन्नई सुपर किंग्स की टीम के जर्सी के पीछे में आप लोगों को एतिहाद एयरवेज लिखा हुआ नजर आएगा। तो एतिहाद एयरवेज सीएसके का ऑफिशियल पार्टनर बन चुका है। इसके बाद इस लिस्ट की छठवीं बड़ी अपडेट है Replacement Players को लेकर। तो आईपीएल का पहला Replacement देखने को मिला था, जहां पे मार्क वुड के स्थान पे सेमार जोसेफ लखनऊ की टीम में आए थे। और अब रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम दो काफी बड़े प्लेयर्स का Replacement जल्द ही रिवील करेगी, जिसमें पहला नाम आता है ऋषि टॉपले का और दूसरा नाम आता है टॉम करन का, जहां पे रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की team most probably Jason Holder को अपने टीम में एज Replacement शामिल कर सकती है। और इसके साथ ही जॉस हेजलवुड को भी आरसीबी की टीम यहां पे Replacement विंडो में अपने टीम में शामिल कर सकती है। तो कुल मिलाकर के आरसीबी आने वाले समय में दो बड़ा Replacement अनाउंस करेगी। और इसके साथ ही मुंबई इंडियंस की टीम अगर सूर्य कुमार यादव सही से फिट नहीं हो पाते तो उनके Replacement के तौर पे सरफराज खान को अपने टीम में शामिल कर सकती है। सरफराज खान ने कल ही टेस्ट मैच में ताबड़तोड़ बैटिंग किया था, तो ये मुंबई इंडियंस की टीम में बिल्कुल परफेक्ट साबित हो जाएंगे। इसके बाद ही इस लिस्ट की सातवीं बड़ी अपडेट है डेट्स को लेकर। तो आईपीएल का स्टार्टिंग डेट सामने आ चुका है, जहां पे 22 मार्च से IPL 2024 स्टार्ट होगा और ऐसा कहना है आईपीएल के चेयरमैन अरुण धूमल का। इसके बाद इस लिस्ट की आठवीं बड़ी अपडेट है वेन्यू को लेकर के। तो वेन्यू के ऊपर आईपीएल चेयरमैन अरुण धूमल ने बताया कि आईपीएल इंडिया में ही कंडक्ट करवाया जाएगा और इसको लेकर के आईपीएल की कमेटी का बातचीत इंडियन गवर्नमेंट के साथ चल रहा है। इसके बाद इस लिस्ट की नवी बड़ी अपडेट है शेड्यूल को लेकर के। तो आईपीएल का शेड्यूल 23 फरवरी से पहले चलाएगा, जहां पे काफी बड़े क्रिकेट सोर्स में क्लेम किया गया है कि 23 फरवरी से पहले आईपीएल का शेड्यूल बीसीसीआई लॉन्च कर देगी। वहीं इस लिस्ट की दसवीं अंतिम अपडेट है इंडिया इंग्लैंड के तीसरे टेस्ट मैच को लेकर। तो तीसरे टेस्ट मैच में सबसे पहले रोहित शर्मा ने शतक जड़ा, उसके बाद जडेजा ने भी शतक जड़ा और सरफराज खान ने अपने डेब्यूट पे बासठ रनों की आतिशी पारी खेली। तो ये था आईपीएल से रिलेटेड आज के दिन कुल दस बड़ी अपडेट। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।